नमस्कार बच्चों, इस वीडियो लेक्चर में हम आपके सामने एक बहुत इंपॉर्टेंट नोटिस को लेके आए हैं। जो नोटिस है ये CBSE की है, CBSE की ऑफिशियल वेबसाइट पे पड़ी हुई है, ठीक है। और ये एक बहुत इंपॉर्टेंट कंपटीशन की नोटिस है और इसमें जो कंपटीशन है उसका नाम है aryabhatta ganit challenge 2022। ये हर साल होता है, हालांकि इससे पहले 2021 में भी हुआ था, 2020 में भी हुआ था। तो इस बार जो चेंजेस हैं, जो नई चीज़ें हैं, जो पैटर्न है, वो आपको बताते हैं कि क्या इसमें आपको करना है और किस तरीके से आपका रजिस्ट्रेशन होगा। तो पहली चीज़ तो ये है कि इसमें दो लेवल आपको दिए गए हैं। पहला जो लेवल है वो लेवल 1 है, ये स्कूल लेवल पे कंपटीशन है, मतलब स्कूल के अंदर ही कंपटीशन होगा, ऑफलाइन होगा, पेन पेपर कंपटीशन होगा। इसके बाद अगर मान लीजिए इसमें जो टॉप 3 बच्चे होंगे, देखिए स्कूल से कितने बच्चे रजिस्टर कर सकते हैं, अ, कितने भी रजिस्टर, मतलब ये हुआ कि जितने बच्चे सिक्स्थ से लेके नाइन्थ टेंथ, मतलब एट्थ से लेके, एट्थ से चालू है, सिक्स से नहीं, एट्थ नाइन्थ टेंथ में जितने बच्चे हैं उसमें से कितने बच्चे आपके स्कूल में इसको रजिस्टर कर सकते हैं। और रजिस्ट्रेशन स्कूल ही करेगा, बच्चे पर्सनली इसको रजिस्टर नहीं कर सकते हैं। यहाँ पर अगर, अ, जो भी बच्चा टॉप 3 में आएगा, याद रखिएगा सिक्स, एट से लेके टेन तक में जो टॉप 3 बच्चे होंगे, ऐसा नहीं है कि एट्थ में टॉप 3, नाइन्थ में टॉप 3, टेंथ में टॉप 3, ऐसा नहीं है। एट्थ नाइन्थ टेंथ दो तीनों मिला के जो टॉप 3 बच्चे होंगे उनको फिर नेशनल लेवल कंपटीशन के लिए लेवल 2 में भेजा जाएगा। और ये जो पेपर होगा ये कंप्यूटर बेस्ड पेपर होगा। ये आपको समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि पहला पेपर जो है स्कूल लेवल पे ये ऑनलाइन हो रहा है, लेकिन दूसरा पेपर जो है वो ऑफलाइन हो रहा है। इसके बाद स्कूल लेवल कंपटीशन अभी हमने आपको बताया 6 से लेके 10 तक का होगा, CBSE एफिलिएटेड जितने भी स्कूल है उसमें सब में लागू होगा। लेवल 2 में भी हमने बताया कि जो टॉप 3 स्टूडेंट्स हैं वो हर एक एफिलिएटेड स्कूल के, वो पहले स्टेज में जो भी टॉप 3 स्टूडेंट रहे हैं उनको लेवल 2 में जाने की मतलब चांस मिलेगा नेशनल लेवल पे। क्या-क्या एरियाज एक्सेस किए जाएंगे, मतलब जो पेपर होगा उसमें कौन-कौन से क्वेश्चंस, किस तरीके के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, तो MCQ बेस्ड क्वेश्चन होंगे, आपको पता ही होगा ऐसे पेपर में MCQ बेस्ड क्वेश्चंस ही रहते हैं। चैप्टर्स में जैसे नंबर सिस्टम, नंबर सेंस हो गया, मेजरमेंट हो गया, ज्योमेट्री से रिलेटेड होंगे, डाटा एनालिसिस और प्रोबेबिलिटी से हो गया, ठीक है, अलजेब्रा हो गया, एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग और ऐसी चीज़ें हो गई, विजुअलाइजेशन हो गया, स्ट्रेटजिक थिंकिंग हो गई, मैथमेटाइजेशन हो गया और भारतीय गणित। भारतीय गणित में मेनली आपसे साइंटिस्ट के जो मैथमेटिशियंस हैं उनकी लाइफ हिस्ट्री के बारे में पूछा जा सकता है, ऐसी चीज़ें इसमें पूछी जाती हैं। इसके बाद आते हैं, इसके बाद देखिए क्या कहा गया है कि जो टेस्ट ड्यूरेशन है वो कितने का होगा। अब देखिए जो टेस्ट पेपर है ये आप लोग को आ, मतलब जो स्कूल होंगे उन लोग को पहले ही भेज दिया जाएगा, टेस्ट पेपर भेज दिए जाएंगे, वो लोग प्रिंट आउट निकलवा के उसका टेस्ट स्कूल में करा सकते हैं फर्स्ट लेवल का, ठीक है। तो फर्स्ट लेवल में क्या है कि जो पेपर है ये दोनों लेवल का एक ही जैसा होगा कि 1 घंटे का पेपर होगा, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस होंगे और 40 मार्क का पेपर होगा, मतलब समझ लीजिए कि 40 क्वेश्चंस आपके पास होने वाले हैं। कोई नेगेटिव मार्किंग, अच्छी बात ये नेगेटिव मार्किंग कोई भी नहीं है। फर्स्ट स्टेज में अगर देखा जाए, फर्स्ट स्टेज की जो बात करी गई है इसमें कहा गया है कि जो फॉर्म भरने हैं, पहले तो फॉर्म भरने की डेट दी गई है कि फॉर्म भरने की डेट क्या है, तो 15 नवंबर से पहले साढ़े पाँच बजे से पहले फॉर्म भर जाना है। कोई फीस नहीं लगनी है। सबसे अच्छी बात यह है कि CBSE ने फर्स्ट स्टेज के लिए कोई भी फीस पे नहीं करवाई है, कोई भी बच्चे फ्री में ही भर सकते हैं, कोई भी ऐसी दिक्कत नहीं है। और सेकंड स्टेज, ये मतलब जो टाइम पीरियड दिया है 16 से लेके 21 तक, इसमें क्वेश्चन पेपर जो होगा वो रजिस्टर्ड स्कूल की वेबसाइट पे मतलब जो भी उनका ईमेल है उस पर डाल दिया जाएगा और आंसर की भी डाल दी जाएगी। उस हिसाब से जो स्कूल है वो अपना चेकिंग कर सकते हैं और जो भी उनका टॉप 3 स्टूडेंट्स हैं उनका लेवल 2 में रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। अब जो लेवल 2 में रजिस्ट्रेशन होगा उसके लिए देखिए कुछ ऑनलाइन फ़ीस भी रखी गई है, ठीक है। मतलब प्री तो फ-, जो पहला स्टेज था वो तो फ्री था, लेकिन जो सेकंड स्टेज में उसमें पर स्टूडेंट रुपीज़ 900 कॉस्ट रखी गई है। अब ये स्कूल पे डिपेंड करता है कि ये स्कूल देगा कि ये बच्चे खुद इसको बियर करेंगे। और यहाँ पर जो रजिस्ट्रेशन होना है वो अट्ठाईस नवंबर, 28 नवंबर से स्टार्ट होगा और ये 10 दिसंबर 2022 तक चलेगा। और जो लिंक होगी वो सब आप लोग को मतलब स्कूल्स को प्रोवाइड कर दी जाएगी और आसानी से aryabhatta ganit challenge ऐप पे जाके वो लोग आसानी से इसको रजिस्टर कर सकते हैं। जो सेकंड स्टेज का एग्जामिनेशन है वो 15 दिसंबर को होना है, ठीक है। जो भी 3 बच्चे सेलेक्ट हुए होंगे वो ऑनलाइन एग्जाम देंगे, ठीक है। सब लोग नहीं दे सकते हैं, याद रखिएगा। और यहाँ पर कुछ और भी अच्छी-अच्छी चीज़ें दी गई हैं, जैसे जो भी टॉप 100 स्टूडेंट्स होंगे उनको मतलब ये रीजन वाइज जो टॉप 100 स्टूडेंट्स होंगे उनको मेरिट सर्टिफिकेट दिया जाएगा, ठीक है। जैसे मान लीजिए इलाहाबाद रीजन है, दिल्ली रीजन है, तो इसमें जो टॉप 100 होंगे, इसमें जो टॉप 100 होंगे, हर बच्चे को मेरिट सर्टिफिकेट गणित aryabhatta ganit challenge का दिया जाएगा, ठीक है। फीस के बारे में बताया गया है, फीस अभी हमने हालांकि बताई दी आपको कि कोई फीस फर्स्ट लेवल में नहीं है और सेकंड लेवल में 900 रुपये फीस है। इसके बाद ये चीज़ स्कूलों के लिए बहुत अच्छी यहाँ पर बताई गई है कि जो टॉप 10 स्कूल्स होंगे मतलब पूरे भारत में, ठीक है, मतलब हर एक रीजन में जो टॉप 10 स्कूल्स होंगे जिनका सबसे ज़्यादा नंबर ऑफ पार्टिसिपेशन रहेगा स्टूडेंट्स का। जैसे मान लीजिए कोई एक स्कूल है जिसमें सिक्स से एट से लेकर टेन तक के 500 बच्चे मान लीजिए पार्टिसिपेट कर रहे हैं, तो ये एक अच्छा नंबर माना जाएगा और ऐसे स्कूल्स को मतलब एक एप्रिसिएशन सर्टिफिकेट बोर्ड की तरफ से दिया जाएगा। तो ये कुछ बातें थी जो बच्चों के लिए भी इम्पोर्टेंट थी और जो स्कूल्स के लिए भी बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट थी, ठीक है। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी जो आपको देनी थी। I hope ये पूरी बात आप लोगों को समझ में आ गई होगी। आप इस पे अच्छे से पार्टिसिपेट करिए और अच्छे से इसकी तैयारी करके पेपर जरूर दीजिए। तो अभी के लिए फिलहाल नहीं, बाकी की जितनी भी वीडियोस आती हैं वो प्लेलिस्ट में लगा दी गई हैं। जो भी रिसेंट अपडेट्स होती हैं CBSE की या CBSE सर्कुलर्स की, वो अपडेट्स लगा दी जाती हैं, ठीक है, उसी प्लेलिस्ट पे, तो आप लोग जाके देख सकते हैं और अपनी प्रिपरेशन को आगे बढ़ा सकते हैं। तो अभी के लिए फिलहाल नहीं, thank you very much, good bye, जय हिंद।